नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। ये वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है अगर आप सीयूटी यूजी में और पीजी के कोर्स में allahabad University में Admission ले रहे हैं तो अगर आपका पढ़ने का उद्देश्य है तभी आप यहाँ पे Admission लीजिए, क्योंकि स्थिति परिस्थिति जानी है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय बहुत शानदार विश्वविद्यालय है। विश्वविद्यालय के विषय में बहुत लोग बहुत सारी बातें बोलते रहते हैं, जो भी मार्केट में टहलते रहते हैं, लेकिन यहाँ के बच्चे ही इसका असली रिव्यू देते हैं। कोई भी चीज हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होती है, ये आपको भी पता है, ये हमको भी पता है। कोई भी संस्थान अपने आप में पूरा परिपूर्ण नहीं होता जिसमें कुछ कमियां ना हो, कमियां सब में हैं। लेकिन आपको जरूरी ये जानना है कि पिछले कई सालों में विश्वविद्यालय में क्या सुधार हुए हैं और विश्वविद्यालय हमारे लिए किस तरीके से है और विश्वविद्यालय का एकेडमिक बैकग्राउंड कैसा है। यह वीडियो बहुत जरूरी है अगर आप एक नए छात्र हैं और पुराने वाले छात्रों के लिए भी बहुत जरूरी वीडियो है। सबसे पहले आप चैनल से हमारे जुड़ जाइए। दूसरी बात यह है, BA course, BSc course, BCom course में जो बच्चे सीयूटी यूजी के माध्यम से Admission ले रहे हैं और जो पीजी के कोर्स में Admission ले रहे हैं, अगर आपका पढ़ने का मन हो और सीरियसली अगर आपको पढ़ना हो तभी आप यहाँ पे Admission लीजिए। अब पूछिए क्यों? allahabad University का जो रिजल्ट रहता है, जब आप यहाँ पे Admission लेते हैं और जब फाइनल ईयर, मतलब जब आपका एनुअल एग्जाम होता है, जब आपकी परीक्षा होती है, तो जो इसका रिजल्ट रहता है, पासिंग रिजल्ट, अगर आप उसको जानेंगे तो आपके पैर के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। आप बहुत हल्के में पढ़ाई को लेते हैं, आप विश्वविद्यालय को भी बहुत हल्के में लेते हैं। पहले रिजल्ट के बारे में बताऊंगा और विश्वविद्यालय की खासियत के बारे में बताऊंगा और प्रयागराज की धरती के बारे में बताऊंगा कि आप किस तरीके से यहाँ पे सबसे अच्छा माहौल पाएंगे। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पिछले एक से दो सालों में सारी टीचर्स की वैकेंसी फुल की गई है। सारे डिपार्टमेंट्स में अब पूरी तरीके से फुल हाउस है, यानी कि पैंतीस प्रोफेसर, चालीस प्रोफेसर परमानेंट, बहुत शानदार, जिनका एकेडमिक बैकग्राउंड रहा है, जो जर्मनी, स्विट्जरलैंड, यूएसए, तमाम तरीके से अगर आप विश्वविद्यालय के पोर्टल पे टीचर्स के बारे में जानेंगे तब आपको सारी जानकारियां मिल जाएगी कि उनका क्वालिफिकेशन कैसा है। विश्वविद्यालय में नॉन टीचिंग की वैकेंसी भी फुल है, यानी कर्मचारियों की भी संख्या अब बढ़ती जा रही है और अभी भी वैकेंसियां भरी जा रही हैं। तो आपको कहीं से भी अब जो प्रशासनिक दिक्कत थी, यानी कि टीचर्स की कमी थी विश्वविद्यालय में, कर्मचारियों की कमी थी, वो अब पूरी तरीके से पूरी हो चुकी है। और डिपार्टमेंट में जो क्लासेस चलती हैं, डिपार्टमेंट को जो टीचर हैं परमानेंट क्लास लेते हैं और बहुत शानदार अब यहाँ का माहौल हो गया है। टीचर्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत शानदार टीचर आए हुए हैं। एक एक डिपार्टमेंट में botany, zoology, chemistry, physics, math, science faculty, commerce faculty, philosophy, Hindi, medieval, ancient history, political science, geography, सारे के सारे डिपार्टमेंट टीचर्स की वैकेंसी फुल हो चुकी है। तो जब टीचर रहेंगे विश्वविद्यालय में तो ऑटोमेटिक क्लास चलेगी, जब सारी क्लास चलेगी तो बच्चे पढ़ने आएंगे, बच्चे पढ़ेंगे तो विश्वविद्यालय का अपने आप ही माहौल बहुत शानदार होगा। और एक पढ़ने वाले छात्र को एक कॉपी, कलम और किताब की आवश्यकता होती है। अच्छे टीचर हो, अच्छा माहौल हो, अच्छी लाइब्रेरी हो, सारी चीजें हो, हमको सिर्फ पढ़ना है।
हमारा मेन ध्येय तो हमारा तैयारी करने का फेज है। हम यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, हम आईआईटी जैम की तैयारी करने के लिए आ रहे हैं, हम सीए की तैयारी करने के लिए आ रहे हैं, हम जज बनने के लिए आ रहे हैं। तो इसके पीछे का बैकग्राउंड जानना होगा कि वहां के विश्वविद्यालय का सिलेबस क्या है। ये सारी चीजें आपको जानना बहुत जरूरी है। पूरा हम आपको रिव्यू बता रहे हैं विश्वविद्यालय का। इसके साथ साथ अफिलिएटेड कॉलेज भी allahabad University के हैं। बीए का सिलेबस अगर आप देखें तो पूरा का पूरा यूपीएससी के ढर्रे पर यहाँ पे सिलेबस बीए का एकदम आ, है। अगर आप बीए तीन साल सीरियसली कर लेते हैं, बस वैसे तो बहुत कम लोग सीरियसली करते हैं, लेकिन जो सीरियसली पढ़ लेता है यहाँ का बीए का सिलेबस, उसको एकदम हूबहू यूपीएससी में सेम सिलेबस आपको मिलेगा, सारी की सारी चीजें वही मिलेंगी आपको। इसके बाद अगर हम बीएलएलबी के सिलेबस की बात करें तो पीसीएसजे के सिलेबस एकदम मैच होता है। बीकॉम की बात करें तो बीएससी की बात करें तो इसका स्टैंडर्ड भी अपने आप में बहुत शानदार है। तो सिलेबस यहाँ का सारी चीजें अपने आप में अच्छी हैं, पूरा वही पैटर्न पर ही सिलेबस है। जो कॉपी आपको फाइनल एग्जाम में मिलती है वो पूरी सादी कॉपी मिलती है, यानी कि ब्लैंक कॉपी मिलती है। तो यूपीएससी में भी आपको सादी कॉपी मिलती है, लाइनिंग वाली कॉपी आपको नहीं मिलती है। तो उसी हिसाब से आपको तैयार किया जाता है यहाँ पे। अब तैयार होने वाले तैयार होते हैं, जिनको नहीं पढ़ना वो कहीं भी नहीं पढ़ेंगे, वो सिर्फ कमियां ही जिंदगी भर ढूंढेंगे। अच्छाइयों को ढूंढिए, अगर आप पॉजिटिविटी आप ढूंढते हैं तो आपको पॉजिटिव दिखेगा दिखेगा, ये बात आप जानिए। यहीं से बहुत सारे बच्चे पढ़ के बहुत सफल हो जाते हैं और बहुत सारे बच्चे पढ़ के बहुत असफल हो जाते हैं। तो वो अपनी असफलता की दास्तां बयां करते हैं और उसके लिए सिर्फ विश्वविद्यालय को एक ठीकरा फोड़ते हैं कि हम अगर असफल हुए तो विश्वविद्यालय ही इसका जिम्मेदार है। लेकिन जबकि असल बात है वो अपनी इस स्थिति के लिए खुद जिम्मेदार होते हैं, ये बात है। तो ये सारी जानकारी थी। अब सुनिए रिजल्ट के विषय में। allahabad University के जो बीए का फाइनल रिजल्ट आता है, जब फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आता है तो 60% विद्यार्थी पास होते हैं और 40% विद्यार्थी फेल होते हैं। फेल या जिनका बैक लगता है, कुछ बच्चे परीक्षा छोड़ देते हैं। तो इसका मतलब यह है कि बीए में allahabad University के 10,000 बच्चे पढ़ रहे हैं तो 6,000 बच्चे पास होंगे और 4,000 बच्चे बैक और फेल हो जाएंगे, वो छोड़ देंगे। ये बीए का इस बार का रिजल्ट है, allahabad University के बीए कोर्स का रिजल्ट। अब जानिए बीए यहां से करना कितना टफ है। पढ़ने वाले बच्चे ही अच्छा नंबर पाते हैं, 75, 76 के ऊपर बहुत कम बच्चों का नंबर पहुंचता है, लेकिन जो अच्छा करने वाले बच्चे हैं उनको अच्छा नंबर जरूर मिलता है। अब अच्छा करने वाले तो आपके ही बीच से रहेंगे जिनका 75, 76, 78, मेरा भी बीए में 75% रहा है, मैं ओवरऑल अच्छा रैंक होल्डर हूं यूनिवर्सिटी में। इसके बाद फिर बात करते हैं बीएससी के रिजल्ट की। अब आपका पैर और फिसलेगा, जमीन आपके नीचे से और खिसकेगी। बीएससी का जो पासिंग रिजल्ट है allahabad University का, वो 40% पासिंग रिजल्ट है। यानी कि बीएससी में अगर पांच हजार बच्चे पढ़ रहे हैं तो दो हजार बच्चे पास होते हैं और तीन हजार बच्चे फेल होते हैं। और उन तीन हजार बच्चों में जो दो हजार बच्चे पास भी होते हैं उसमें फर्स्ट डिवीजन बहुत कम बच्चों का आता है और आने वालों का तो पचासी परसेंट भी आता है, अस्सी परसेंट भी आता है। यानी कि जो अच्छे विद्यार्थी हैं उनका नंबर बहुत अच्छा आता है। बाकी जरा से भी आप लापरवाही करेंगे तो आप सीधे फेल हो जाएंगे। एकदम आप अपने जहन में रख लीजिए। पढ़ने के लिए अगर आप आ रहे हैं, अच्छे माहौल के लिए आ रहे हैं, तभी आप यहाँ पे आइए। ये पहले से मैं आगाह कर दे रहा हूं। विश्वविद्यालय बहुत अच्छा है, एकदम गारंटी के साथ कह रहा हूं कि अगर आपको पढ़ना है और अच्छा करना है अपनी जिंदगी में तो allahabad University से बेहतर जगह कोई हो ही नहीं सकती। इलाहाबाद विश्वविद्यालय अपने आप में बहुत शानदार है, टीचर्स बहुत अच्छे हैं। जो बाहर का र्यूमर है उसको आप छोड़ दीजिए, आप अभी की स्थिति पे बात करिए। नई लाइब्रेरी बन रही है, नए बिल्डिंग्स, नया इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, सारे टीचर्स फुल है, आपको और क्या चाहिए यार? आपको सिर्फ यही तो चाहिए। लगातार कल्चरल एक्टिविटीज हो रही है, सेमिनार्स हो रहे हैं डिपार्टमेंट्स में, टीचर आएंगे तो अच्छा करेंगे, रिसर्च की सीटें बढ़ी हैं। तो इससे विश्वविद्यालय का जो माहौल है बहुत बदल चुका है। एक बात आप ये जान लीजिए, बीकॉम का जो रिजल्ट होता है, पासिंग रिजल्ट, वो चालीस परसेंट रहता है, यानी चालीस परसेंट बच्चे बीकॉम में पास होते हैं। एम ए एम एस सी वाले भी बच्चे बहुत बैक लगता है, बहुत फेल होते हैं। तो जो अगर सीरियस रहेगा वो अच्छा करेगा, वो अच्छा सीखेगा, और जिनको सीरियस नहीं रहना है वो कहीं भी सीरियस नहीं हो सकते। संस्थान की कोई गलती नहीं होती किसी की असफलता में, व्यक्ति की कमियां रह जाती हैं, व्यक्ति की किस्मत रह जाती है, लेकिन संस्थान कोई भी बुरा अच्छा नहीं होता है। सारे संस्थान अपने आप में बहुत बेहतर होते हैं। हमारे इलाहाबाद विश्वविद्यालय को भी बहुत लोगों ने बहुत कुछ बोला है। जो बच्चे असफल होते हैं वो ठीकरा विश्वविद्यालय पे फोड़ते हैं, लेकिन विश्वविद्यालय वाकई में अपने आप में बहुत शानदार है। और इलाहाबाद विश्वविद्यालय की तुलना हम किसी से कर ही नहीं सकते, हमको किसी से अपनी तुलना करनी ही नहीं है। हम बहुत अच्छे हैं और यहाँ के बच्चे यहाँ का भविष्य तय करते हैं। यहाँ के बच्चे अच्छा करेंगे, यहाँ हम अच्छा करेंगे तो विश्वविद्यालय का नाम ऊंचा होगा। तो ये जरूरी बात थी विश्वविद्यालय में जानने के लिए। विश्वविद्यालय के आप इलाहाबाद में चार से पांच हजार में अपने आप को सर्वाइव कर सकते हैं, आप अपने खर्चे को कर सकते हैं, आप जीवन में कुछ अच्छा कर सकते हैं। इसके साथ साथ जितनी भी अच्छी अच्छी कोचिंग्स हैं, चाहे यूपीएससी की कोचिंग हो, चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की कोचिंग है, सारी अच्छी अच्छी कोचिंग प्रयागराज में आ चुकी है। आपको दिल्ली जाने की आवश्यकता ही नहीं है। अच्छा ढूंढेंगे ना, पॉजिटिव सकारात्मक सोचेंगे तभी सकारात्मक आप काम कर पाएंगे। निगेटिव सोचेंगे, लोगों के कहनों पे आएंगे तो आपका कैरियर वैसे ही, आप हमेशा डिप्रेशन में ही रहेंगे। हम बहुत अच्छे हैं यार, हम अपने आप को अच्छा बोलते हैं, विश्वविद्यालय हमारा बहुत अच्छा है, हम अच्छा बोलेंगे, हम अच्छा करेंगे। इलाहाबाद विश्वविद्यालय बहुत शानदार है, मेरा भरोसा करिए यार। बाकी कमियां सब में रहती हैं।
Admission लीजिए, एकदम आंख मूंद के Admission लीजिए, मैं सच बता रहा हूं। इस वजह से मैंने रिव्यू सीरीज भी स्टार्ट की है और कोई मेरा स्वार्थ नहीं है। इस मातृ संस्था से मैं जुड़ा हूं, इस मातृ संस्था से एक अलग सा इमोशनल लगाव है। विश्वविद्यालय की बुराई मैं सुन ही नहीं सकता, क्योंकि मुझे मातृ संस्था ने बहुत कुछ दिया है। कामयाब लोगों को लोगों को मातृ संस्था ने बहुत कुछ दिया है। अपनी किस्मत आप अपने मेहनत से लिख सकते हैं। ये सारी जानकारी थी। अच्छी तरीके से पढ़ना हो, सीरियसली स्टडी करनी हो, बाकी एकदम निश्चिंत रहिए, बहुत अच्छा विश्वविद्यालय है, बहुत शानदार है। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।